20 साल पुराने काला हिरन शिकार मामले में जोधपुर की सीजेएम कोर्ट ने गुरुवार को Salman Khan को दोषी पाया। कोर्ट ने उन्हें 5 साल की जेल और 10,000 रुपए जुर्माना की सजा सुनाई। इसी मामले में उनके साथ 5 अन्य आरोपी को बरी कर दिया गया। इसमें एक स्थानीय व्यक्ति और 4 सेलिब्रिटीज शामिल हैं। प्रत्यक्षदर्शी के दावों के आधार पर एक रिपोर्ट की माने तो एक एक्ट्रेस के उकसाने पर Salman Khan ने काला हिरन का शिकार किया था। ये मामला करीब 20 साल पुराना है। हम साथ साथ है कि शूटिंग के दौरान Salman Khan और फिल्म के दूसरे को-स्टार जिनमें सैफ अली खान, Tabu, नीलम और Sonali Bendre शामिल हैं, उन पर काले हिरन के शिकार का आरोप लगा था। एक लीडिंग वेबसाइट की खबर के मुताबिक कहा जा रहा है कि सलमान को शिकार के लिए Tabu ने उकसाया था। रिपोर्ट में I witness ने दावा किया है कि Tabu ने ही सलमान को बंदूक चलाने के लिए कहा था। सलमान अपने पुराने इंटरव्यू में ये कह चुके हैं कि वो निर्दोष हैं और उन्होंने काले हिरन को नहीं मारा। हालांकि ये पूछे जाने पर कि किसने काले हिरन का शिकार किया, सलमान ने किसी का नाम नहीं लिया। इस मामले में सलमान के साथ जो अन्य आरोपी थे उनको कोर्ट ने बरी कर दिया है। गुरुवार को सुनवाई के दौरान सैफ अली खान, Tabu, Sonali Bendre, Neelam Kothari और दुष्यंत सिंह भी कोर्ट में मौजूद थे। सुनवाई के बाद सभी सितारे जोधपुर से मुंबई रवाना हो गए। जोधपुर कोर्ट की ओर से सलमान को सजा दिए जाने के फैसले की बॉलीवुड में आलोचना हुई है। काम्या पंजाबी ने तो इसे अंधा कानून तक करार दिया। कोर्ट के फैसले के बाद कई सितारे मुंबई में सलमान के घर पहुंचे।